हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक नई वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश सरकार की एक नई योजना निबंधन मित्र की। वैसे तो आप सभी लोगों ने बहुत सारे वीडियो देख लिए होंगे इससे रिलेटेड। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो भी आप लोग देखेंगे और अच्छा लगेगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सरकार की एक ये नई पहल है निबंधन मित्र की। इसके अंतर्गत लगभग बीस हज़ार युवाओं को जो है लाभ मिलेगा। योग्यता की बात करें तो योग्यता में स्नातक मांगा गया है, यानी कि ग्रेजुएशन होना आपका अनिवार्य है। वेतन की बात करें तो बताया जा रहा है कि सालाना तीन लाख इनकम होगी इनकी न्यूनतम, ठीक है, यानी कि अगर जोड़ा जाए तो पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह तक ये इनकम प्राप्त कर सके। कार्य की बात करें तो प्रॉपर्टी के पेपर वगैरह मेंटेन कराना, डीट तैयार कराना इनका मुख्य कार्य होगा। तो ये सारी जानकारी गवर्नमेंट ने न्यूज़पेपर के थ्रू दी है, तो उसकी कटिंग मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए, साफ साफ दिया हुआ है, प्रदेश में बनेंगे निबंधन मित्र, हजारों लोगों को मिलेगा नौकरी का मौका, कैबिनेट में रखा जाएगा प्रस्ताव। यानी अभी प्रस्ताव प्रस्तुत नहीं किया गया है, रखा नहीं गया है, अभी इसके बारे में विचार किया जा रहा है। आप लोगों को यूपी में भर्ती की स्थिति तो पता ही है, जो जेन्युइन भर्तियां हैं वो नहीं हो पा रही हैं। यूपी ट्रिपल एस सी की तो बात ही नहीं करी आए, आप Uppsc को देख लीजिए, उसके भी एग्ज़ाम इतना डिले हो रहे हैं। तो अब आप सोच सकते हैं निबंधन मित्र की भर्ती कब आएगी, कब आपको ये सुनहरा अवसर देखने को मिलेगा, आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे भी लेटेस्ट में इलाहाबाद हाई कोर्ट, रेलवे और एसएससी वगैरह चल रहे हैं, जो समय पे एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहे हैं, तो आप लोग उन पे अगर तैयारी कर रहे हैं तो उससे भटके नहीं। ये जब आएगा तब आएगा, आप लोग अभी जिस पे प्रिपरेशन कर रहे हैं उस पर करते रहें, ठीक है। फिलहाल आया है तो मैं बता देता हूँ। निबंधन मित्र की अगर बात करें तो इसके लिए प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। निबंधन मित्र रजिस्ट्री व प्रॉपर्टी संबंधी दस्तावेज तैयार करेंगे। सबसे पहले क्या होगा, सरकार की तरफ से इन्हें प्रशिक्षण दिया जाएगा, फिर इन्हें यूनिक आईडी नंबर के साथ में लाइसेंस दिया जाएगा। जैसे आपका स्टाम्प का लाइसेंस होता था, स्टाम्प विक्रेता आप लोग देखते होंगे तो स्टाम्प जो विक्रेता होते हैं उनके पास स्टाम्प का लाइसेंस होता है, वैसे ही इन्हें भी एक यूनिक आईडी नंबर के साथ में लाइसेंस दिया जाएगा। और क्या है, एक रजिस्ट्री का पेपर तैयार करने की फीस दो हज़ार रुपये तय करने का प्रस्ताव है। यानी अगर आप एक रजिस्ट्री का पेपर तैयार करते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये मिलेंगे, ठीक है। और अगर वहीं आप कोई गलत डीट तैयार करते हैं तो उसकी जवाबदेही भी होगी, आप आपको उसकी जवाबदेही भी देनी पड़ेगी। इस प्रस्ताव से न्यूनतम बीस हज़ार युवाओं को रोजगार मिलेगा और महिलाओं की संख्या अच्छी खासी होने की उम्मीद जताई जा रही है, ठीक है। क्लियर है इतनी चीज़। अब रजिस्ट्री की बात करें तो रजिस्ट्री की डीट करने के लिए पहले से ही तीन विकल्प होते थे। तीन विकल्प में क्या रहता था, आवेदक स्वयं स्टाम्प डीट तैयार करता था, या फिर वो किसी अधिवक्ता या वकील की मदद से डीट तैयार करता था, या फिर जो आपका बैनामा लेखक होता है डीड राइटर, उसके थ्रू जो है रजिस्ट्री तैयार करवाता था, ठीक है।
और ये जो निबंधन मित्र है ये चौथा विकल्प होगा जो सरकार देने जा रही है, यानी कि अब एक सरकारी आदमी नियुक्त होगा जो इन सब चीज़ों को देखेगा, ठीक है। तो यानी कि तीन विकल्प के साथ में अब चौथा विकल्प होगा। चूंकि आप सरकारी आदमी रहेंगे तो नो डाउट आपसे लोग काम बहुत करवाएंगे और आपको लाभ भी अच्छा खासा मिलेगा, बशर्ते ये स्कीम बहुत जल्दी ही आ जाए तो, ठीक है। आगे भी देख लेते हैं। पात्रता की बात करें तो न्यूनतम पात्रता ग्रेजुएट होगी और उसके ऊपर कोई आपराधिक मुकदमा ना चल रहा हो। सरकार प्रशिक्षण करवाएगी, उसके बाद लाइसेंस देगी आपको। लाइसेंस बनाए रखने के लिए एक वर्ष में न्यूनतम पाँच रजिस्ट्री करना अनिवार्य होगा, ठीक है। रजिस्ट्री डीड बनाने का अधिकार अधिवक्ता और डीड राइटर को पहले की तरह ही रहेगा और जो डीड खुद भी कोई आवेदक है वो खुद भी डीड तैयार कर पाएगा। यानी कि जो तीन विकल्प पहले के थे, वन टू थ्री, और ये चौथा विकल्प आपका जो है निबंधन मित्र के रूप में था, तो ये तीनों विकल्प जो है खुले रहेंगे, बंद नहीं किए जाएंगे, ठीक है। और चौथे विकल्प के रूप में आपको कंसीडर किया जाएगा। निबंधन मित्र की भी जवाबदेही तय होगी। क्या जवाबदेही रहेगी? प्रत्येक रजिस्ट्री से पहले प्रॉपर्टी का भौतिक परीक्षण करना होगा, यानी आपको फिजिकल वेरिफिकेशन करना होगा, आपको जाके देखना होगा प्रॉपर्टी को। और साल में अगर आप पाँच गलत डीड कर देते हैं तो उसके लिए आपको नोटिस जारी कर होगा, ठीक है, जिसका जवाब जो है आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम को देना होगा। और उसमें स्टाम्प लगते हैं तो आपको आईजी स्टाम्प को भी जो है उसका जवाबदेही आपकी आईजी स्टाम्प को भी बनेगी, उसको भी लिखित में आपको देना होगा। और अगर आप ये सब नहीं करते हैं तो फिर आपका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर है ऑफिस की ज़रूरत नहीं होगी, घर से काम कर सकेंगे। बताया जा रहा है कि निबंधन मित्र कचहरी में किसी ऑफिस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन्हें, घर से भी काम कर सकेंगे। और एक डीड के लिए रजिस्ट्री की वैल्यू का एक फीसदी यानी दो हज़ार रुपये जो भी कम होगा फीस के रूप में देय होगा, ठीक है। यानी आप अगर दो लाख की डीड बनवाते हैं तो एक परसेंट यानी कि आपका जो है दो हज़ार रुपये तय हो गया। अब मान लीजिए आप कोई पाँच लाख रुपए का बनवा रहा है तो ऐसा नहीं कि आप पाँच हज़ार रुपये उससे लेंगे, आप न्यूनतम फीस यानी कि दो हज़ार रुपये लेंगे। अब जैसे कोई एक लाख का बनवा रहा है तो एक परसेंट एक हज़ार होगा, तो उससे आप दो हज़ार ना लेकर के एक हज़ार रुपये ही लेंगे। जो भी न्यूनतम होगा वो आपको लेना है, ठीक है। अब दस लाख की है तो ऐसा नहीं कि आप दस हज़ार रुपये ले लेंगे, आप उनसे मैक्सिमम दो हज़ार रुपये ही ले पाएंगे। इसके अलावा दस्तावेजों की जांच के रूप में पचास रुपये प्रति दस्तावेज आपको फीस मिलेगी। जैसे मान लीजिए किसी का बैनामा है या कुछ भी देखना है आपको, तो उसकी जांच के रूप में आपको पचास रुपये प्रति दस्तावेज की जो है फीस आपको मिलेगी, ठीक है। एक वर्ष में बताया जा रहा है करीब अड़तीस लाख स्टाम्प पंजीयन होते हैं, इसमें लगभग आधी डीड होती है, ठीक है, यानी कि करीब पंद्रह से बीस लाख जो है आपकी डीड होती है। अनुमान ये है कि एक निबंधन मित्र की सालाना न्यूनतम आय तीन लाख रुपए तक की होगी।
ठीक है। अब ये तीन लाख रुपए जो न्यूनतम आय है, ये गवर्नमेंट ने कहीं भी मेंशन नहीं किया है कि आपको सैलरी के रूप में देगी। आप सपोज करिए आप जो है निबंधन मित्र बन जाते हैं तो एक महीने में आप जो है दस से बारह डीड तो कर ही लेंगे, ठीक है। और अगर दस डीड माना जाए तो दस डीड के हिसाब से अगर दो हज़ार रुपये के हिसाब से आप ले रहे हैं तो आपकी इनकम बीस हज़ार रुपये तो ऐसे ही हो गई, ठीक है। तो वही न्यूनतम इनकम जो है इनकी बताई जा रही कि तीन लाख रुपए, यानी जो अर्निंग होगी आपको सैलरी के रूप में नहीं मिलेगी, वो आपको जो ये दो हज़ार रुपये फीस यहाँ पे मेंशन किया ना उसके रूप में मिलेगी। बहुत सारे लोग बता रहे हैं सैलरी पच्चीस हज़ार, तो ऐसा इसमें कहीं मुझे दिखा तो नहीं भाई, आगे हो तो अलग बात है। जो चीज़ न्यूज़पेपर में लिखी मैं वो आपको बता रहा हूँ, आप लोग खुद पढ़े लिखे हैं। इस पॉइंट को एक बार आप लोग फिर से पढ़िएगा और इसे भी फिर से पढ़िएगा, ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आएगा। और क्या दिया है, घर से काम करने की ऑनलाइन सुविधा मिलने के कारण कचहरी में लगने वाली भीड़ वगैरह कम हो जाएगी, ठीक है। ऑफिस आने जाने का खर्च की बचत होगी आपको, ठीक है। और शिक्षित महिलाओं को घर बैठे रोजगार का विकल्प मिलेगा। तो मुझे तो नहीं लगता ऐसा कुछ होगा। अगर आप कचहरी में नहीं जाएंगे, लोगों से संपर्क नहीं करेंगे, तो जैसे अधिवक्ता लोग पहले करते आए हैं वैसे ही डीड तैयार रहेगी, बैनामा लेखक लिखता रहेगा, ठीक है। तो काम आपको कम मिलेगा और साल में आपको मिनिमम पाँच डीड करनी ही करनी है, ठीक है। पाँच रजिस्ट्री आपको करवानी ही करवानी है, अगर नहीं करवाएंगे तो लाइसेंस निरस्त हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है काम का प्रेशर रहेगा। अगर आप सोचे घर बैठे जो है बीस पच्चीस हज़ार रुपये कमा रहे हैं तो संभव नहीं है, ठीक है, मेहनत तो करनी पड़ेगी। फिलहाल मैं आप लोगों को सलाह दूंगा, जिस एग्ज़ाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं वो करते रहिए। ये जब आएगा भविष्य में तो देख लिया जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। मैंने जो बताया स्पेशली सैलरी की बात, इनकम की बात, कि आप कितना पैसा कमाएंगे, अगर ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होगी तो एक लाइक हिट करके ज़रूर जाइएगा और वीडियो को लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अगर कोई क्वेरी रह गई हो तो ये हमारी ईमेल आईडी है UPSSSC lectures online at the rate Gmail dot com, इस पर आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। Thank you.